राजिस्थान के कोटपुतली के पास बांसूर में पुलीस ने एक शांदार मिसाल पेश की है पुलीस ने अपने ही थाने में तहनात एक लांगरी की बेटी की शादी में शांदार तरीके से मायरा यानि भाद बरा है जिसकी पूरे इलाके में चर्चा के साथ तारीफे भी हो रही है जानकारी के अनुसार बांसूर थाने के लांगरी राजंदर कुमार की बेटी की शादी के मायरे में बांसूर डीस्पी सत्यप्रकाश मीना तथा थानादीकारी और उनसिंग चोदरी सहित फिलीस जवानों के स साथ अचानब पहुंचने एक बार तो लांगरी उसके परिवार वाले इस पूरे मंजर को समझ नहीं पाए बाद में पता चलने पर पूरे थाना दिकारीयों की जबर्दत सरीके से महमान नवाजी की दे जानकारी के अनुसाल लांगरी राजंदर सिंग पिछले कहीं सालों से बांसूर थाने में तैनात हैं और सभी जवानों के साथ मलंसार विभार रखते हैं बताया जा रहा है कि लांगरी की बेटी के कोई मामा नहीं इस बात का पता जब दीएसपी सत्त प्रकाश मीना को चला तब उन्होंने थाने के सभी लोगों की बैठक बुलाकर सबकी सहम सब्सक्राइब दीएसपी के साथ अचानक बहुचे थाना माय जप्त में लांगरी की बेटी की शादी में 151,000 रुपे नगद एक कान की जुंकिये तथाना की सोनी की बाली थाना दिकारी अरुन चोधरी ने बेटी की मां को सुनरी ओड़ा कर हिंडू रस्म दिवाते वे अश्रवात भी दिया खाना दिकारी अरुन सिंचोधरी ने बताया कि लड़की की मां का कोई भाई नहीं है और अठार तारिक को उसकी नड़की की साथी होनी की तो पुलिस ने उसको अपने परिवाल सब्समानते हुए और उसके महरा वरा है लफात वरा है और पुलिस के जितने भी करमक्री थाने में व्हाल कारेरत है जो पहले रहे हो। अब पर नगर देख आए हैं और लड़की के दो सॉने के गेने हैं हैं और तीम चान्दी गेने हैं लड़की की फान फीछ हम मायरे में देख आये हैं इसलिए पुलीस ने बेटी का मायरा भरावान्सूर् पुलीस की इस प्रकार की पहल की शेत्र भर में चर्चा हो रही है तता पुलीस ने सबी जवानों ने बेटी की शादी में अपना सहयोग क्या इस दोरान बांसो ठाने के जवान और अधिकारी मौजूद रहे ऐसी और खबरों के लिए देखते रहे दनगरी मीडिया